नमस्कार, राधे राधे, सत श्री अकाल, जय श्री कृष्णा, कैसे हो आप? तो चलिए, ये जो अपनी क्लास होने वाली है SSC GD की, इसमें काफी महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह मैंने दिया है। यहाँ पर प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न हैं उनके आधार पर आपको अपनी तैयारी का लेवल चेक करना है कि आपकी तैयारी इस समय किस स्तर पर है। और अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए या फिर किसी भी क्लास की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके वह पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको किसी भी अन्य क्लास की पीडीएफ चाहिए तब भी आप इस क्यूआर कोड को स्कैन करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से वह पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए तो देखते हैं पहला ही क्वेश्चन क्या है आपके सामने। आपसे रिक्त स्थान को लेकर क्वेश्चन है। आपको, आपके पास इसके लिए पांच सेकंड का समय है। सभी लोग बताएंगे इसमें कौन सा आंसर होगा। जो सदा रोता रहता है उसके चेहरे पर फिर एक खाली स्थान है, खुशी, उदासी, दुखी, हंसी, क्या होती है? फटाफट से बताएंगे सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर। जी हाँ भाई, और एक बार सभी लोग बताएंगे क्या जो मेरी आवाज है वह प्रॉपर तरीके से आपके पास आ रही है या फिर नहीं आ रही। जी हाँ, चलिए बताइए फटाफट से कमेंट बॉक्स में। जी हाँ भाई, सभी लोग आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का। क्या है भाई, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द में क्या आएगा, इस यहां पर क्या आना चाहिए, ये लोग आप चयन करेंगे। लो भाई, मैंने पेन का कलर चेंज कर लिया ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। जी, इस खाली स्थान में खुशी आएगी, उदासी आएगी, दुखी है या फिर हंसी। देखो, जो सदा रोता रहता है उसके चेहरे पर क्या होगी, उदासी रहती है। क्या रहती है, उदासी। तो जिन भी बच्चों ने इसका आंसर बी दिया है वे एकदम करेक्ट हैं, एकदम सही है उनका उत्तर। और अगर मैं आपसे बात करूं किसकी, तो रुको भाई थोड़ा मुझको टाइम दो, क्योंकि मैं इस पेन को मुक्त कर देता हूं आज। जी हाँ, तो ये पेन होने वाला है आपका मुक्त। तब तक आप क्वेश्चन नंबर दो का आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर क्या निकल सकता है? पर्यायवाची शब्द को लेकर आपसे एक क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे इनमें से कौन सा आपका पर्यायवाची शब्द सही है। अपमान, अपमान का कौन सा पर्यायवाची शब्द आपका सही हो सकता है? अदाकर है, उपकार है, कुंभकर है, तिरस्कार। चलिए भाई, देखो पर्यायवाची शब्द पूछा है हमसे, तो सभी लोग बताएंगे पर्यायवाची शब्द क्या होगा। जी हाँ भाई, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सभी लोग बताएंगे पर्यायवाची शब्द क्या होगा इसका। जी भाई, अच्छा जी, चलिए तो देखो ये पेन मुक्त नहीं हुआ, क्या है, अपमान। अपमान का हमसे पूछा है पर्यायवाची शब्द, तो इसका होगा तिरस्कार। क्या होगा भाई, तिरस्कार होगा, बिल्कुल सही आंसर है तिरस्कार। तिरस्कार क्यों होगा? क्योंकि अगर मैं आपके बात करूं तिरस्कार की, अपमान मतलब अवहेलना करना, निंदा मतलब किसी को नीचा दिखाने के सेंस में इसका प्रयोग होता है। और अगर मैं कहूं आपसे, अगर मैं करूं आपसे भौरा, क्या है भाई, भौरा का पर्यायवाची शब्द, पर्यायवाची शब्द क्या होगा? आप बताएंगे सभी लोग कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए फटाफट से बताएंगे इस क्वेश्चन में कि इसका आंसर क्या निकल सकता है। जी हाँ, चलिए भाई देखो, अगर मैं आपके बात करूं भौरे की, मैंने किसकी बात की है, मैंने आपसे बात की है भौरे की। तो देखो भौरे को हम जानते हैं षटपद के नाम से, और, और क्या है, भंवरा इसको क्या कहते हैं, मधुकर भी इसको कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसको भी याद रखेंगे। चलिए, और देखो एक बार कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्या जो मेरी आवाज है वह प्रॉपर तरीके से आपके पास आ रही है या फिर उसमें कुछ रुकावट है। जी हाँ, चलिए अच्छा ये बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, चलिए जी हाँ बिल्कुल आ रही है। दिए गए शब्द का विलोम शब्द आपको चुनना होगा। इनमें से संन्यास का विलोम शब्द क्या है? पांच सेकंड का समय है। सेवक, गृहस्थ, अतिथि, बाहर। जी हाँ जी हाँ हाँ भाई, सभी को नमस्ते, सभी को राधे राधे, सभी को सत श्री अकाल। मैंने आपके कमेंट पढ़ लिए हैं। अच्छा जी, और हमसे पूछा है संन्यास का विलोम शब्द चुनना है आपको, बताइए। देखो ऐसे ऐसे आसान से क्वेश्चन आते हैं, और अगर मैं पर्यायवाची शब्दों की बात करता हूँ ना, तो मुश्किल से आपके डेढ़ सौ के करीब ऐसे पर्यायवाची शब्द और डेढ़ सौ के करीब क्या है, विलोम शब्द हैं। डेढ़ सौ के करीब आपके विलोम शब्द हैं जो आपको पढ़ने होते हैं। हर एक विलोम शब्द को पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, हर एक विलोम शब्द को रटने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो चुना हुआ कंटेंट होता है वही आपको पढ़ना है। वो आप पीडीएफ के माध्यम से भी उसको पढ़ सकते हो। संन्यास, संन्यास का विलोम शब्द क्या होगा? गृहस्थ होगा। क्या होगा? गृहस्थ। तो चलिए भाई, यहां से हमने एक बटन ऑन किया, जी हाँ भाई बिल्कुल एसी चालू हो गई। चलिए क्वेश्चन नंबर चार का आंसर बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर क्या निकल सकता है? उग्र का, उग्र का हमसे क्या पूछा है? विलोम शब्द। तो उग्र किसको कहते हैं? जिसको अधिक क्रोध आता हो। क्या आता हो? जिसको अधिक क्रोध आता है, जो अधिक गुस्से में हो, उसको कहते हैं उग्र। तो इसका, इसका विलोम शब्द क्या होगा? इसका विलोम शब्द होगा शांत। क्या होगा भाई? शांत होगा उग्र का विलोम शब्द। जी हाँ बिल्कुल शांत, इसका एकदम सही आंसर है जी। चलिए और क्या है भाई, क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर क्या निकल सकता है? और अगर आपका कुछ भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछिए, बिल्कुल उसका उत्तर मिलेगा। और साथ के साथ क्या है, साथ के साथ कोई सुझाव भी है आपका तो वो भी आप देने की आ, बिल्कुल दे सकते हैं। देखो दिए गए वाक्य का किस भाग में त्रुटि है, मतलब यहां पर आपको त्रुटि चुननी है। वाक्य है आपका ये, फल और सब्जियां इतने महंगा हो गए गए कि भाव पूछने में डर लगता है। तो यहां पर किस भाग में इसकी त्रुटि है? क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर देंगे सभी लोग। जी भाई सभी लोग इस क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर क्या निकल सकता है, फटाफट से बताएंगे कमेंट बॉक्स में। जी हाँ भाई बिल्कुल बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या निकलेगा। देखो अगर मैं बात करूं आपके सब्जियां, क्या है भाई सब्जियां, यहां पर अगर मैं सब्जियों की बात करूं, सब्जियां किस प्रकार के लिंग के अंतर्गत आएंगी, क्या ये पुल्लिंग है, क्या ये स्त्रीलिंग है? तो सभी लोग कहेंगे सर सब्जियां क्या है भाई, स्त्रीलिंग होती हैं, स्त्रीलिंग होती हैं। और जो सभी के सभी स्त्रीलिंग हैं उनके आधार पर जो आपकी क्रिया होगी वह भी होगी स्त्रीलिंग। महंगी क्या है भाई, महंगी हो। फल और सब्जियां इतनी महंगी हो गई हैं कि भाव पूछने में डर लगता है। तो यहां से विकल्प नंबर ए में इसकी अशुद्धि है। आशा करता हूं आप समझ पाए होंगे। और इस क्वेश्चन का आंसर छापिए कि ज्वार, ज्वार जो आपका होता है वह स्त्रीलिंग होता है या फिर पुल्लिंग। और इमली की बात करूं, इमली का जो वृक्ष होता है क्या वह स्त्रीलिंग है या फिर वह पुल्लिंग। दही, दही आपका स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग है। और, और क्या है, चांदी। चांदी आपकी स्त्रीलिंग है या फिर पुल्लिंग, ये इन क्वेश्चन का भी आंसर छापेंगे। क्वेश्चन नंबर छह का आंसर देंगे फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर। चलिए भाई बताइए क्वेश्चन नंबर छह का आंसर क्या निकल सकता है, क्या है? देखो त्रुटि, यहाँ से भी हमको त्रुटि चुननी है, किसमें आपकी त्रुटि है? देखो वाक्य काफी बड़ा है, ये काफी लंबा सा है। मनुष्य जब किसी को कष्ट, मनुष्य जब किसी के कष्ट को दूर करने का संकल्प करता है तब वह विशेष सुख पर अनुभव करता है, तब वह विशेष विशेष सुख पर अनुभव करता है। तो यहाँ से किस भाग में इसकी त्रुटि होगी? क्वेश्चन नंबर छह है, सभी लोग बताएँगे पांच सेकंड के अंदर इसका आंसर। जी हाँ भाई बिल्कुल आपने पढ़ लिया होगा क्वेश्चन नंबर छह। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर छह का आंसर क्या होगा? देखो कई सारे बच्चे डी कर रहे हैं और कई सारे बच्चे कर रहे हैं सी। तो जी हाँ, जिन भी बच्चों ने इसका आंसर दिया है सी, क्या है भाई? <clears throat> जिन भी बच्चों ने इसका आंसर दिया है सी, तो विशेष सुख, विशेष सुख, तो ये इसकी अशुद्धि है। जी हाँ चलिए, और क्या है देखो भाई, और क्या है जिसका वर्णन ना हो सके, या फिर मैंने आपसे पूछा, मैंने आपसे कल भी कहा था क्या, जिस एक ही, एक ही माँ के, माँ के गर्भ से, गर्भ से उत्पन्न संतान, उत्पन्न संतान, एक ही माँ के गर्भ से उत्पन्न संतान के लिए एक शब्द क्या होता है? फटाफट से छापेंगे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर क्या हो सकता है। एक ही माँ के गर्भ से उत्पन्न संतान को कहते हैं सहोदर। क्या कहते हैं? सहोदर कहते हैं। और वहीं अगर साथ में बात करूं जिसका वर्णन ना हो सके उसको कहते हैं अवर्णनीय। क्या कहते हैं भाई? अवर्णनीय। और मैंने आपसे पूछा था क्या कि ज्वार जो होगा वह होगा स्त्रीलिंग। क्या होगा? देखो फटाफट से छापना, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि सभी के सभी जो अनाज होते हैं ना ज्यादातर आते हैं आपके पुल्लिंग के अंतर्गत, लेकिन जो ज्वार होती है वह आती है स्त्रीलिंग के अंतर्गत। और दही, दही के बारे में सभी लोग बताएँगे कि दही आपका खाया जाता है या दही खाई जाती है। दही क्या होगा, स्त्रीलिंग होगा या फिर पुल्लिंग? तो दही होगा आपका क्या, दही होगा आपका पुल्लिंग, क्योंकि दही हमेशा खाया जाता है ना कि खाई जाती है। इमली भी होगा स्त्रीलिंग, चांदी होगा आपका स्त्रीलिंग। क्या होगा? चांदी होगा आपका स्त्रीलिंग होगा। अच्छा जी चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो तिल का ताड़ बनाना, अच्छा मुहावरा है भाई, तिल का ताड़ बनाना इस मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तिल का ताड़, छोटी सी बात को बड़ा चढ़ाकर कहना, अच्छा तिल का ताड़ में बदलना, किसी बात का अधिक महत्व ना देना, पेड़ पर तिल का आना। इसका अर्थ क्या होगा फटाफट से बताएँगे कमेंट बॉक्स के अंदर। जी हाँ, काफी आसान सा क्वेश्चन है जी। पांच सेकंड का समय दिया है मैंने इस क्वेश्चन के लिए आपको, पांच सेकंड का समय, मात्र पांच सेकंड। सभी लोग बताएँगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या निकल सकता है। जी हाँ भाई, चलिए चलिए फटाफट से देखो, कोई बच्चा अभी भी इसका आंसर बी कर रहा है, नहीं, इसका आंसर क्या होगा? ए होगा। क्या होगा? छोटी सी बात को बड़ा चढ़ाकर कहना। तो देखो कई बच्चे अभी भी सोच में हैं कि ये कैसे होगा। देखो अगर मैं आपको बताऊं किसकी, अगर मैंने आपसे बात करी मुहावरा, किसकी बात करी? मुहावरा, और मैंने बात करी कहावत, तो मुहावरा और कहावत में अंतर क्या है? कहावत जो होती है आपकी वह होती है पूर्ण वाक्य। क्या होती है? कहावत होती है कि पूर्ण वाक्य। मुहावरा आपका पूर्ण वाक्य तो बिल्कुल भी नहीं होता है, पूर्ण वाक्य नहीं होता। मेरे कहने का मतलब है कि जो आपकी कहावत होंगी, कहावत को हम और किस नाम से जानते हैं? तो आपका आंसर होगा सर लोकोक्ति के नाम से जानते हैं कहावत को। और कहावत को किसके नाम से जानते हैं? लोकोक्ति के नाम से। और इसका प्रयोग हमेशा स्वतंत्र रूप से होगा। और मुहावरे का प्रयोग, देखो मुहावरा आपका पूर्ण वाक्य नहीं है, इसीलिए इसका प्रयोग होगा हमेशा किसमें? हमेशा किसी ना किसी वाक्य में इसका प्रयोग होगा। ये भी बात आप फटाफट से छापेंगे। अच्छा जी, आगे आगे देखते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि विज्ञापन प्रभावकारी होते हैं, इसलिए उसका सामाजिक दायित्व बड़ा होता है। अच्छा जी, देखो हमको त्रुटि ज्ञात करनी है, ये हमारे सामने वाक्य है, आपको चुनना होगा इस वाक्य के किस भाग में त्रुटि विद्यमान है। अच्छा जी, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा देखो अभी भी बच्चे, अच्छा जी सभी को नमस्कार, सभी को राधे राधे, मैंने आपकी कमेंट पढ़ ली है जी। नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। जी हाँ भाई, फटाफट से क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर क्या निकल सकता है फटाफट से बताएंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर नौ, हाँ भाई क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर देंगे फटाफट से। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर क्या है फटाफट से बताओ भाई कमेंट बॉक्स में। जी हाँ, जी हाँ भाई, बिल्कुल बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर देंगे सभी बच्चे। देखो यहां पर अगर मैं बात करूं किसकी, क्वेश्चन नंबर नौ की, तो क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर क्या होगा? बी, बड़ा होती है। देखो यहां पर होती है का प्रयोग नहीं होगा, यहां होगा होता है। क्या होगा? होता है। और यहीं पर अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं संस्कृत की, कि संस्कृत में लिंग के प्रकार कितने हैं, तब आपका आंसर होगा सर संस्कृत में लिंग के प्रकार होते हैं तीन। कितने प्रकार होते हैं संस्कृत में? लिंग के प्रकार होते हैं तीन। और तीसरा होता है इसका क्लीव वर्ग, क्लीव वर्ग होता है तीसरा। अच्छा ये चीज हमको समझ में आ गई। अगर मैं क्लीव वर्ग की बात करता हूं, इसका अर्थ होता है नपुंसक। क्या है भाई? नपुंसक लिंग हो, होता है। और हमारे गेट के बाहर खड़े हैं कौन? जतिन जी। जतिन जी हमारे परम मित्र हैं जो कि गेट के बाहर खड़े होकर हंस रहे हैं, तो उनको भी इसका आंसर पता है। जी हाँ भाई, तो क्लीव वर्ग का अर्थ क्या होता है? नपुंसक लिंग। और इंग्लिश की अगर मैं बात करूं, इंग्लिश इंग्लिश की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर भी आपके तीन जेंडर होते हैं। इसके तीसरे जेंडर को क्या कहते हैं? न्यूट्रल जेंडर। क्या कहते हैं? न्यूट्रल जेंडर कहते हैं। तो यहां पर होगा। अच्छा देखो, आपका क्वेश्चन हमेशा उठना चाहिए कि सर हमको एक चीज बताओ, जो आपने यहां पर इस इस बिंदु का प्रयोग किया गया है डा के नीचे, ये किस आधार पर करते हैं, हम कहां पर इसका प्रयोग कर सकते हैं, इसको क्या कहते हैं। सबसे पहला ही आंसर आना चाहिए कि इसको हम कहते हैं, अरे भाई अपनी पेंसिल कहाँ गई, अपनी पेंसिल ये आ गई, हमने इसको साफ किया, हमने कलर सेट किया। अच्छा ये देखो, तो इसको मैं जानता हूं नुक्ता के नाम से। किसके नाम से? इसको जानता हूं नुक्ता के नाम से, नुक्ता कहते हैं इसको। और महत्वपूर्ण बात क्या है, नुक्ता तो हम इसको बोलते हैं, लेकिन अगर मैं डा और डा की बात करूं, देखो यहां पर मैं लिखने की कोशिश करता हूं, मैं इस चीज को थोड़ा साइड में करता हूं, यहाँ भाई मैंने साइड में कर ली है, बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ। तो देखो अगर इस, अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूं तो देखना, आपके एक होते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन, क्या होते हैं, उत उत्क्षिप्त व्यंजन, क्या होते हैं, उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। इनकी संख्या होती है दो। और ये कौन कौन से हैं भाई, देखो डा है और ढा है। देखो हालांकि वर्णमाला से आपके पेपर में क्वेश्चन आने की संभावना बहुत कम होती है, मैं हकीकत कह रहा हूं, वर्णमाला को ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ना रस ना छंद ना अलंकार, क्योंकि ये आपके सिलेबस में ही नहीं है। आपके सिलेबस में केवल पर्यायवाची, विलोम शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां और अनेक वाक्यों के लिए एक शब्द, रिक्त स्थान, अशुद्धि को शुद्ध करना, ऐसे टॉपिक दिए गए हैं और इन्हीं पर अप, अपन को, इन्हीं पर आपको और हमको कमांड बनानी है। क्योंकि अगर आपने SSC में, अगर आपने SSC में हिंदी चुनी है तो 25 में से 25 की जिम्मेदारी होती है, बिल्कुल साहब मेरी होती है 25 में से 25 की जिम्मेदारी। जी हाँ भाई, अब देखते हैं हम तो यहाँ क्या है। देखो मैं आपसे कह रहा था डा और डा की, इनको कहते हैं उत्क्षिप्त व्यंजन। ये आपको अभी व्यंजन पढ़ने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, परीक्षा में नहीं आएंगे, लेकिन मेरा मतलब यही है बताने का, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बना है एक बार SSC GD में क्या, देखो डायरेक्ट आपके उत्क्षिप्त व्यंजन आपसे नहीं पूछे थे। अगर मैं आपसे कहता हूं कि क्या इनसे किसी शब्द की शुरुआत हो सकती है, तब आपका आंसर होना चाहिए कि सर नहीं होगी, सर इनसे किसी शब्द की शुरुआत नहीं होगी। और अगर इनसे किसी शब्द की शुरुआत होती है तब उसके नीचे हम नुक्ता का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करेंगे, तब उसके नीचे हम नुक्ता का प्रयोग नहीं करेंगे, वह वर्जित होता है। तो देखो यहां पर मैंने शुरू में तो नुक्ता का प्रयोग नहीं किया है, डा आपका बाद में आया है तो यहां पर नुक्ता का प्रयोग हुआ है। और कहां पर हुआ है भाई, देखो यहां भी हुआ है नुक्ता का प्रयोग। तो जी हाँ भाई, हमेशा होता है बाद में नुक्ता का प्रयोग होता है। आशा करता हूं आप समझ पाए होंगे, पहले इसका प्रयोग नहीं होता है। चलो आगे चलते हैं। देखो भाई क्वेश्चन नंबर 10 का सभी बच्चे आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर 10 का क्या आंसर निकल सकता है? क्वेश्चन नंबर 10 एक खाली एक रिक्त स्थान से संबंधित क्वेश्चन है। क्या है? गुंडों के हाथों में लाठियां देखकर उसके उसके क्या, उसके हाथ पैर फूल गए। क्या फूल गए? हाथ पैर फूल गए। तो जिन भी बच्चे ने इसका आंसर दिया है बी, वैसे ही है। देखो यहां पर एक विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है, यहां पर एक विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है, विराम चिन्ह। अगर मैं इस विराम चिन्ह की बात करता हूं तो इसको किस नाम से जानते हैं? इसको हम जानते हैं योजक चिन्ह के नाम से, योजक चिन्ह के नाम से जानते हैं इसको। और अगर मैं बात करूं इसकी, इसको जानते हैं हम लाघव चिन्ह, लाघव चिन्ह के नाम से जानते हैं इसको। और इसकी बात करूं, इसको जानते हैं हम अल्प विराम। क्या है भाई? अल्प विराम के नाम से जानते हैं इसको। इसकी बात करूं, इसको जानते हैं हम अर्ध विराम। क्या है भाई? अर्ध विराम के नाम से जानते हैं इसको। और इसकी बात करूं, इसको जानते हैं हम तुल्यता। क्या है भाई? तुल्यता सूचक के नाम से जानते हैं। और अगर मैं बात करूं आपके इसकी, इसको जानते हैं हम पूर्ण विराम के नाम से। किसके नाम से? पूर्ण विराम के नाम से। देखो डायरेक्ट आपसे विराम शब्द नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन वाक्य अशुद्धि के अंतर्गत वह विराम चिन्ह संबंधी भी अशुद्धि आपको दे सकता है। मेरा यही कारण है आपको बताने का। देखो इसको कहते हैं पूर्ण विराम, इसको कहते हैं आपके प्रश्न, प्रश्नवाचक चिन्ह। क्या कहते हैं? प्रश्नवाचक चिन्ह कहते हैं। और कौन सा है भाई आपका? और देखो एक ऐसा होता है, एक ऐसा होता है, इसको बोलते हैं आपके, इसको बोलते हैं उपविराम। क्या है भाई? उपविराम कहते हैं इसको। और एक होता है ऐसे, इसको कहते हैं विवरण चिन्ह, विवरण चिन्ह कहते हैं इसको। और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गुरु कामता प्रसाद के अनुसार, कामता प्रसाद के अनुसार अनुसार विराम चिन्ह की संख्या, विराम चिन्ह की संख्या कितनी मानी गई है? तब इसका आंसर होगा गुरु कामता प्रसाद ने विराम चिन्ह की संख्या मानी है 20। तो ये भी क्वेश्चन आप याद रखेंगे। अच्छा जी, ये चीज क्लियर हो गई, चलें आगे। जी हाँ भाई बिल्कुल चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 11 क्या है, वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको चुनना होगा। वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा फटाफट से बताएंगे। देखो भाई, जहां जाया ना जा सके, वह जहां जाया ही नहीं जाया जा सकता है, माफ करना, जहां जाया ना जा सके उस स्थान को कहते हैं आपके अगम्य। क्या कहते हैं? अगम्य कहते हैं भाई। बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही है, सभी का सही है। 11 का डी, 11 का डी, 11 का डी। जी हाँ भाई, 11 का एकदम डी है। चलते हैं 12 की तरफ। देखो भाई 12 का आंसर क्या होगा, सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे फटाफट से। चलिए भाई 5 सेकंड का समय है, खाली स्थानों को लेकर क्वेश्चन है। मुझे समुद्र के खाली स्थान बैठना अच्छा लगता है, किनारे, अंदर, ऊपर, नीचे। क्या है भाई इसका सही आंसर क्या होगा? छोटे छोटे प्रकार के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगर आप डेली न्यूज, न्यूज़पेपर भी पढ़ते हो ना, तब भी आप रिक्त स्थानों से संबंधित क्वेश्चन को तो आसानी से करोगे, काफी, अ, बहुत जल्दी जल्दी करोगे। जी हाँ भाई बिल्कुल बिल्कुल। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर देंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 12 का क्या आंसर निकल सकता है? हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर देंगे, क्वेश्चन नंबर 12। जी हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर बताएंगे सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 12 का क्या आंसर है? चलिए देखो काफी सिंपल सा है, किनारा। क्या होता है किनारा? जी हाँ, सबीर का आंसर एकदम सही आया है जी। क्वेश्चन नंबर 13 देखो भाई, क्वेश्चन नंबर 13 का क्या आंसर निकल सकता है? सही वर्तनी वाला शब्द हमको चुनना होगा। चिड़ियाघर आपका कैसे लिखा जाता है? और आप सभी मुझ, मुझको कमेंट बॉक्स में बताओगे कि उज्जवल कैसे लिखते हैं और युधिष्ठिर कैसे लिखते हैं और आपके पत्नी कैसे लिखते हैं, ये सभी आप लिखकर बताओगे। अच्छा मुझको बताओ, अगर मैंने पत्नी लिखा ऐसे और मैंने पत्नी लिखा ऐसे, कौन सा सही है? कौन सा सही है भाई? सही सभी लोग बताएंगे कौन सा सही है। और एक मैंने, एक मैंने लिखा, एक मैंने लिखा, अरे एक मिनट, एक मिनट भाई, हाँ जी, अब एकदम सही, बिल्कुल सही हो गया, बिल्कुल सही है। हाँ जी, अब एकदम सही है जी। अब देखो, अगर मैं आपसे लिखता हूं क्या, मैंने लिखा सुधी, मैंने लिखा सुधी और मैंने लिखा आपकी सोधी, सुधी, एक में छोटी की मात्रा, एक में बड़ी की मात्रा, इनमें से कौन सा सही है फटाफट से बताएंगे कमेंट बॉक्स में। देखो सही वर्तनी वाला शब्द पूछा है तो यहां से क्वेश्चन नंबर तेरह का जो आंसर होगा क्या होगा, बिल्कुल सही है सी। क्या होगा, चिड़ियाघर। क्या होगा, देखो ये जो नुक्ता का प्रयोग है ना यहाँ होगा, कहाँ होगा, बीच में होगा, यहाँ पर इसका नुक्ता का प्रयोग नहीं होगा, तो बीच में होगा डा के नीचे। अच्छा देखो पत्नी की बात करूं तो पत्नी आपकी हमेशा ऐसे सही होती है, ऐसे पत्नी नहीं लिखते हैं। सुधी, देखो ये भी सही है, ये भी सही है, दोनों ही सही है और दोनों के अर्थ होते हैं अलग अलग। चलो आगे चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर क्या है बताइए भाई फटाफट से कमेंट बॉक्स में। रिक्त स्थान से संबंधित आपके पास एक क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर। चले भाई देखो आप सभी को, देखो दीपावली आपकी अभी अभी निकल के गई है और ये आशा है मेरी, ये मेरी उम्मीद है कि आपने एक भी पटाखा नहीं फोड़ा होगा, क्योंकि इससे क्या होता है, अपना जो वातावरण है वह प्रदूषित होता है और कई सारे बच्चों को चोट लगने की भी संभावना होती है, उनके हाथ में भी बम फट जाते हैं या फिर वो जल जाते हैं। तो ये इन चीज़ों से आपको बचना होगा, इन चीज़ों से आपको बचना है। जी हाँ भाई, इन चीज इन चीज़ों से आपको बचाव करना है। अच्छा जी, देखो भाई रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। दादाजी ने डैश को बुलाया और पौधे लगवाए। दादाजी पौधे किससे लगवाएंगे भाई, सभी बात है, माली से, दुकानदार तो होगा नहीं, कुंभकार नहीं होगा, दर्जी तो आपके कपड़े सिलता है, कुंभकार आपका जो बर्तन होते हैं उनको बनाता है चाक पर, और दुकानदार आपके सामान की बिक्री करता है। अच्छा, तो यहाँ से इसका आंसर होगा, बिल्कुल सभी का आंसर एकदम सही आ रहा है। आगे चलो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर देंगे फटाफट से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर क्या है, चलिए बताएंगे फटाफट से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर क्या हो सकता है? जी हाँ भाई, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर बताएंगे सभी लोग। जी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो तीस मार खां बनना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तीस मार खां बनना मतलब कई कई बार आपके मित्र आपको बोलते होंगे ज्यादा तीस मार खां मत बन, ज्यादा तीस मार खां मत बन। तो इसका क्या अर्थ होता है? इसका होता है अपने को सूरवीर समझना। क्या समझना? अपने को सूरवीर समझना होता है इसका अर्थ। तो जी हाँ भाई, कई सारे बच्चों का आंसर एकदम सही आया है, बिल्कुल आपका आंसर एकदम सही है जी। और क्या है भाई, अगर मैं आपसे कहूं, अच्छा मुझको बताओगे आप कि जो आपकी कहावत होती है या फिर जो आपकी लोकोक्ति होती है, क्या होती है? लोकोक्ति लोकोक्ति, इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में अंतर क्या है ये आप बताओगे फटाफट से। जी हाँ देखो तब तक हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये है आपका गद्यांश खाली स्थानों को लेकर, और ऐसे ही क्वेश्चन आपका पूछा जाने की संभावना है क्योंकि ये विगत परीक्षाओं का क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और यहाँ से भी पूछे जाने की संभावना होती है। देखो ये आपका गद्यांश है, इसी के आधार पर हमको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। देखो भाई यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो रिक्त स्थान आपका एक है, ये जो एक आपका रिक्त स्थान है, एक मिनट से भाई, जी हाँ मैंने ये किया, हाँ ये जो है आपका यहाँ पर आपका इन चारों में से कोई एक शब्द आएगा, फटाफट से चुनिए क्या आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या होगा भाई, फटाफट से बताएंगे सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर। उससे पहले मैंने आपसे पूछा था क्या लोकोक्ति और कहावत में कोई अंतर होता है क्या, तो जी नहीं, लोकोक्ति को ही हम कहावत कहते हैं, कहावत को ही हम लोकोक्ति कहते हैं। अंतर होता है आपके लोकोक्ति और मुहावरे में, इन दोनों में अंतर होता है, वो मैं आपको बता चुका हूं। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर क्या निकल सकता है? जी हाँ, गद्यांश में संकेतित रिक्त स्थान वन के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करना होगा। फटाफट से बताएंगे कौन सा आपका उपयुक्त शब्द होगा। देखो भाई एक है यहाँ पर, तो देखो सोने जैसी बहुमूल्य धातु को मैं पूरे संयम तक तपाया जाता है, आग। क्या होगा भाई? आग आएगा। धातु को आग में पूरे संयम से तब तक तपाया जाता है जब तक कि उसकी खोट, क्या है भाई खोट, जब तक कि उसकी खोट क्या है। तो अब आपको चुनना होगा कि इस दो स्थान पर क्या शब्द आएगा इन चारों में से, क्या है भाई इन चारों में से दो के स्थान पर क्या आएगा, फटाफट से चुनेंगे क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर। जी हाँ जी देखो तब तक तपाया जाता है जब तक कि उसकी खोट क्या है भाई, हट मिल अलग वर्षा, तो यहां पर होगा अलग, क्या है अलग, अलग ना हो जाए, क्या ना हो जाए, अलग ना हो जाए, बिल्कुल बिल्कुल सी सही है। और पिछले वाले क्वेश्चन की बात करूं तो इसका आंसर ए तो सही है। अच्छा जी, और देखो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर आप देने की कोशिश करोगे, 5 सेकंड का समय दिया है। इस तीन के, इस तीन के जगह पर कौन सा शब्द आएगा इन चारों में से, फटाफट से चुनो भाई वाक्य की, वाक्य को पढ़ के। जी हाँ बिल्कुल गद्यांश को पढ़कर चुनो कि यहाँ पर कौन सा शब्द आपका आ सकता है। बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ, कई सारे बच्चों के आंसर एकदम सही भी आ रहे हैं। अरे वाह वाह भाई वाह। देखो क्वेश्चन नंबर 18 का जो आंसर होगा क्या, क्या होगा, शुद्ध होगा। क्या होगा, शुद्ध। देखो भाई यहाँ पर शुद्ध रखो, क्या रखो, शुद्ध रखो। अब पढ़ो, इसलिए हमें स्वर्ण की तरह शुद्ध होकर बाहर निकलने के लिए अपने, तो अब आपको यहाँ पर चुनना होगा कि चार में कौन सा आ सकता है इन चारों में से, फटाफट से चुनो भाई। देखो 5 सेकंड का समय है आपके पास, फटाफट से चुनेंगे सभी बच्चे। जी हाँ जी भाई बताएँगे सभी लोग कि इसका आंसर क्या निकल सकता है। जी हाँ भाई बिल्कुल सभी का आंसर ऑलमोस्ट सही आ रहा है। जी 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 भाई बिल्कुल सही है, सही है, क्या बात है। जी हाँ तो देखो यहाँ पर क्या आएगा, क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर क्या होगा, हृदय होगा। क्या होगा, हृदय। यहाँ पर आप लिखने की कोशिश करेंगे हृदय, हृदय। तो होकर बाहर निकलने के लिए अपने हृदय में संयम की ज्वाला को हर समय प्रज्वलित रखनी चाहिए। जीवन की आकांक्षाओं से बहते हुए प्रवाह को रोककर संयम का बाँध बना लेने पर जीवन। फिर पांच में आपको चुनना होगा, पांच सेकंड का समय दिया, फटाफट से बताएँगे कि इसमें कौन सा आ सकता है इन चारों में से, रोग, मृत्यु, भोग और शक्ति। फटाफट से बताएँगे भाई क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर क्या निकल सकता है। चलिए फटाफट से बताइए पांच सेकंड के अंदर। जी हाँ पांच सेकंड के अंतर्गत बताएँगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। जी बताइए भाई। जी देखो यहाँ पर अगर मैं बात करता हूं आपकी किसकी, देखो क्वेश्चन नंबर 20 की, तो क्वेश्चन नंबर 20 के स्थान पर क्या आएगा, क्वेश्चन नंबर 20 के स्थान पर आएगा डी। क्या आएगा, शक्ति। जीवन शक्ति कई गुना बढ़ जाती है। क्या है भाई, जीवन शक्ति आपकी कई गुना बढ़ जाती है अगर आप ऐसे कार्य करते हो तो। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर देंगे सभी बच्चे। और देखो मैंने आपसे उज्ज्वल पूछा था, उज्ज्वल उसमें आधे, इसमें दो आधे जा होते हैं, तो उज्जवल आपका लिखते हैं ऐसे, ये भी आप याद रखेंगे। और क्या है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें तो फटाफट से बताएँगे क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 21 में सज्जनता कैसे लिखते हैं फटाफट से बताएँगे। देखो भाई फटाफट से बताएँगे। जी हाँ अच्छा क्वेश्चन है। देखो सज्जनता आपके हमेशा लिखते हैं ऐसे, क्योंकि यहाँ पर आधे आधे जा का है फिर पूरे जा का प्रयोग होता है। सज्जनता हमेशा इस ऐसे लिखा जाता है। जी हाँ तो जिन भी बच्चों ने इसका आंसर दिया है ए, वह एकदम सही है, उनका आंसर एकदम सही है। और आप सभी लोग मुझको बताएँगे भाई, आप सभी लोग मुझको संधि क्या है भाई, संधि का विलोम शब्द। देखो संधि आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, आपको पढ़ना भी नहीं है, लेकिन संधि का विलोम शब्द मैंने आपसे पूछा है, संधि का विलोम शब्द पूछा है। संधि का विलोम शब्द क्या होता है फटाफट से छापेंगे कमेंट बॉक्स में। और साथ के साथ आप छापेंगे समास का भी विलोम शब्द। समास का विलोम शब्द क्या होगा, समास का विलोम शब्द छापेंगे भाई फटाफट से कमेंट बॉक्स में, समास का विलोम शब्द क्या होता है। अच्छा क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर क्या निकल सकता है। देखो यहाँ पर एक वाक्य दिया गया है, उसमें कुछ आपके अंडरलाइन वाक्य करे गए हैं, कुछ पंक्ति आपकी अंडरलाइन करी गई है। देखो मन प्रसन्न हो गई, तो यहाँ पर क्या है, ये बिल्कुल अशुद्ध है, इसके स्थान पर कौन सा शुद्ध पंक्ति आएगी फटाफट से चुनेंगे। क्वेश्चन बाईस का आंसर चुनेंगे फटाफट से, क्वेश्चन नंबर बाईस। जी हाँ भाई ए बी सी डी। जी हाँ क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर देंगे फटाफट से। जी।
तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर क्या होगा? मन प्रसन्न हो गया। क्या हो गया? मन जो है आपका वह हो गया प्रसन्न। जी हाँ बिल्कुल सही होगा। देखो थोड़ी देर के बाद हवा का हवा ने असर दिखाया और मन प्रसन्न हो गई नहीं, हो गया, हो गया होगा, बिल्कुल सही होगा। तो यहाँ से विकल्प नंबर ए इसका आंसर है। देखो यहाँ पर अगर वह कई बार पूछ लेता है कि किस प्रकार की, किस प्रकार की अशुद्धि है, किस प्रकार की यहाँ पर अशुद्धि है, तो ये आप बताएंगे किस प्रकार की आपकी अशुद्धि है। तो ये होती है आपकी, रुको मैं इसको ठीक करता हूं। जी हाँ भाई, जी हो गया। तो यहां पर किस प्रकार की अशुद्धि है? यहां पर है आपकी लिंग प्रकार की, लिंग संबंधी अशुद्धि है यहां पर। तो जी हाँ, लिंग, अगर अगर हिंदी में बात करूं, लिंग शब्द का अर्थ क्या होता है, तो इसका होता है चिन्ह। क्या होता है? चिन्ह। और हिंदी व्याकरण में लिंग के प्रकार कितने मिलते हैं? दो मिलते हैं, लेकिन आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, आप इसको छोड़ सकते हैं। देखो क्या है, यहाँ पर एक और आपका अंडरलाइन करके दिया गया है, इसके स्थान पर कौन सा कौन सा वाक्य का अंश आना चाहिए आप बताएंगे फटाफट से। देखो आप इस चीज के बारे में जानना, इस चीज के बारे में जानना कि भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या फिर होती है ध्वनि, ध्वनि से बड़ी इकाई क्या होती है? अक्षर होती है। या फिर कई सारे ध्वनि को मिलाकर बनता है अक्षर, और कई सारे अक्षरों को मिलाने से बनता है एक शब्द। क्या बनता है? शब्द। और कई सारे शब्द को मिलाने से बनता है एक पदबंध। क्या बनता है? पदबंध। और कई सारे पदबंध को मिलाने से बनता है एक उपवाक्य। क्या बनता है? उपवाक्य। और कई सारे उपवाक्यों को मिलाने से बनता है एक वाक्य। क्या बनता है? वाक्य बनता है। जी हाँ भाई, तो यहां से क्या होगा क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर, क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर क्या होगा? जी हाँ, अपने देश पर बना कपड़ा। देखो अपने देश को नहीं होगा, को नहीं होगा, अपने देश पर बना कपड़ा पहनना सभी भारतीयों की प्राथमिकता होनी चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा, एक बार कमेंट बॉक्स में बताओ क्या इसका आंसर बी नहीं होना चाहिए? अपने देश में बना कपड़ा, अपने देश में बना कपड़ा सभी भारतीयों की प्राथमिकता होनी चाहिए। जी हाँ भाई, मुझे तो इसका आंसर भाई बी लग, लग रहा है, मुझको तो इसका आंसर बी लग रहा है कि अपने देश में बना कपड़ा। और अगर पूछता है इसमें किस प्रकार की, अगर इसमें किस प्रकार की, किस प्रकार की अशुद्धि विद्यमान है, कारक संबंधी है। क्या है भाई? कारक संबंधी है। कारक संबंधी भी अशुद्धि को लेकर आपके प्रश्न बनते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या निकल सकता है बताइए भाई, फटाफट से छापेंगे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या होता है। क्या है भाई? ध्वज का पर्यायवाची पूछा है, ध्वज का पर्यायवाची। तो देखो ध्वज को हम जानते हैं केतु के नाम से और पताका के नाम से जानते हैं, और इसको हम झंडा भी कह देते हैं, झंडा। तो यहाँ से इसका आंसर होगा पताका। क्या होगा? पताका। डंडा का अगर मैं बात करूं, डंडे के डंडे के पर्यायवाची शब्द बताओ, तो ये भी है। बयार की बात करूं, देखो इसको हम अनिल के नाम से जानते हैं, इसको हम हवा के नाम से जानते हैं, इसको हम समीर के नाम से जानते हैं, इसको मैं वात के नाम से जानता हूं, इसको मैं मारुत के नाम से जानता हूं, इसको मैं, इसको और क्या है भाई, और, और क्या है, इसको पवन भी कहते हैं। तो ये होते हैं इसके पर्यायवाची शब्द। क्वेश्चन नंबर 25 है, क्या है भाई, तो यहाँ पर क्या है, रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए, मतलब क्या है भाई, आ, ये लो भाई, ये है आपका। तो आपको बताना होगा कि यहाँ पर कौन सा आ सकता है 25 में, तो जी हाँ आएगा सी, अपनी इच्छाओं, अपनी अच्छाओं, अपनी अच्छाइयां खो देता है। बिल्कुल सही है भाई, बिल्कुल सही है, अपनी अच्छाइयां खो देता है। तो ये होते हैं आपके क्वेश्चन। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, ये क्लास आपको अच्छी लगी है, तो आप इसको लाइक करेंगे, चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, और कल मिलते हैं हम इसी समय इसी टाइम पर इसी चैनल पर। तब तक के लिए आप ऐसे ही अपनी तैयारी को करते रहें और जय हिंद।